Hello everyone and welcome back again to another fresh video of Ashutalks. I hope you all are doing absolutely fine. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको MI की तरफ से प्रोवाइड किए गए न्यू स्कॉलरशिप के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। MI एक Xiaomi का ब्रांड है दोस्तों। MI के इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस होते हैं, जैसे फोन हो गया, वॉचेस हो गई, स्मार्टफोन्स हो गया, टीवी हो गई, इस तरह से बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, होम अप्लायंसेस हमें MI की तरफ से मिलते हैं। तो वही MI Xiaomi का ब्रांड जो है उनने स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया गया है इंडियन स्टूडेंट्स के लिए दोस्तों। अगर आप जूनियर कॉलेज में, सीनियर कॉलेज में, यानी कि 11th 12th या ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपके लिए स्कॉलरशिप मिलने वाली है। एंड स्कॉलरशिप का प्राइस होने वाला है 5600 रुपीज तक की स्कॉलरशिप आपको इस प्रोग्राम के थ्रू मिलने वाली है दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे आप MI की स्कॉलरशिप ले सकते हो दोस्तों, एंड क्या क्या इसके बेनिफिट्स होने वाले हैं, कैसे आपको इस प्रोग्राम में रजिस्टर करना है कि उसके लिए आपको MI की स्कॉलरशिप मिले दोस्तों। तो सभी डिटेल्स हम देखेंगे इस वीडियो में, उसके लिए वीडियो में एंड तक के आप बने रहे दोस्तों। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो SUBSCRIBE कर दीजिए मेरे चैनल को, साथ ही साथ उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। मैं new internship related, free courses related and students के स्किल्स डेवलप करने रिलेटेड कोर्सेज बनाता रहता हूँ दोस्तों। अब देख लेते हैं हम MI scholarship के डिटेल प्रोग्राम के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आपको MI scholarship के बारे में देखने मिल जाता है, जो कि एक इनिशिएटिव है Xiaomi India की तरफ से, जो कि हायर एजुकेशन को सपोर्ट करता है, जो कि गुड स्टूडेंट है, मेरिटियस स्टूडेंट है एंड अंडर प्रिविलेज सेक्शन से बिलोंग करते हैं, उनके लिए स्कॉलरशिप होने वाली है। जो 11th 12th and under graduate level में पढ़ रहे हैं दोस्तों, जिनको फाइनेंशियल असिस्टेंट चाहिए, जो कि पढ़ाई ना छोड़े अपनी पैसों की वजह से, उनके लिए हेल्प की जा रही है Xiaomi की तरफ से दोस्तों। Xiaomi India की यहाँ पे आपको डिटेल देखने मिल जाती है। ये एक रिनोड मल्टीनेशनल कंपनी है जो कि smartphone, laptop, home appliances and consumer products बनाती है दोस्तों। Xiaomi India का ये गोल है कि वो ज्यादा से ज्यादा लोगों को एजुकेट कर पाए दोस्तों इंडिया में दोस्तों। तो ये जो स्कॉलरशिप होने वाली है वो सिर्फ इंडियन पीपल के लिए होने वाली है, जो इंडिया का रेसिडेंट है उन्हीं के लिए होने वाली है दोस्तों। यहाँ पे आपको MI की स्कॉलरशिप देखने मिल जाती है for class 11th and 12th student. फिर अंडर ग्रेजुएट की भी हम डिस्कस करने वाले हैं बाद में, पहले 11th and 12th class students के लिए हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखने मिल जाता है कि जो स्कॉलरशिप होने वाली है वो इंडियन नेशनल्स के लिए ही होने वाली है, कि जो इंडियन से बिलोंग करते हैं, इंडिया से बिलोंग करते हैं। Application must be studying in class 11th and 12th। तो आप 11th and 12th में स्टडी करने होने चाहिए, आप क्लास 11th 12th में पढ़ने चाहिए, तभी आपको स्कॉलरशिप मिलने वाली है। और आपको एटलीस्ट 70% मार्क आने चाहिए आपके क्लास 10th board में। अगर 70% से अगर आपको कम मार्क्स मिलते हैं तो आप इस स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। साथ में यहाँ पे आपको बेनिफिट्स भी देखने मिल जाती है। जो 11th 12th की स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनको 3800 रुपीज तक का बेनिफिट पर ईयर देखने मिल जाता है दोस्तों। यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है कि आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं। फोटो आइडेंटिटी प्रूफ मतलब आधार कार्ड सबमिट करना है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ सबमिट करनी है, इनकम प्रूफ सर्टिफिकेट आपको ऐड करना है यहाँ पे, ताकि आपकी इनकम ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर 5 लाख से ऊपर आपकी इनकम होती है तो आप इस स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए अप्लीकेबल नहीं होते हो। आपका एडमिशन प्रूफ कि आप कौन से स्कूल में एडमिशन कर रहे हो, I card आप सबमिट कर सकते हो या तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट भी सबमिट कर सकते हो। Current academic year fee receipt, तो कॉलेज की जो फीस रिसिप्ट है वो आपको सबमिट करना है। आपकी अकाउंट बैंक डिटेल्स, मतलब आपकी जो पासबुक की कॉपी है वो सबमिट करना है। साथ ही साथ 10th class की आपको मार्कशीट सबमिट करनी है दोस्तों। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने होंगे इस स्कॉलरशिप प्रोग्राम में अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे आपको कैसे अप्लाई करना है वो आपको देखने मिल जाता है। सिंपली यहाँ पे आपको अप्लाई now का बटन देखने मिल जाता है, आप सिंपली अप्लाई now पे क्लिक कर सकते हो एंड आपको एप्लीकेशन फिलअप करना होगा, वहां पे आपको डिटेल्स देखने मिल जाती है। उससे पहले हम अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्स के लिए भी देख लेते हैं दोस्तों कौन सी कौन सी डिटेल्स होने वाली है। तो ऑलमोस्ट सेम डिटेल्स होने वाली है। आप इंडियन नेशनल्स के होने चाहिए, साथ ही साथ आप अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम करना चाहिए, जैसे कि बीकॉम, बीबीए, बीसीए, इस तरह से अगर आप इंजीनियरिंग भी कर रहे हो तो भी आप इस प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हो। एंड आपके 12th board में एटलीस्ट 70% मार्क्स चाहिए तभी आप इस प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हो। एंड इसमें जो बेनिफिट्स है वो डबल हो जाता है, आपका डबल से भी ज्यादा हो जाता है। आपको 5800 रुपीज तक का पर ईयर का बेनिफिट देखने मिल जाता है इस प्रोग्राम के थ्रू। साथ ही साथ आपको डॉक्यूमेंट भी सेम अपलोड करने होंगे, 12th के मार्कशीट अपलोड करने होंगे, इस तरह से आपके डॉक्यूमेंट्स होने वाले हैं। अब मैं आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ कि आपको कैसे अप्लाई करना है दोस्तों। तो सिंपली आपको अप्लाई सेक्शन पे जाना है, अप्लाई now पे क्लिक करना है। अगर आपका ये जो पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म है बडी फॉर स्टडी, यहाँ पे आपका अकाउंट नहीं है तो आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा, आपका नंबर वेरीफाई करना होगा। आप जैसे ही वेरीफाई कर लेते हो तो आप इस प्लेटफॉर्म पे आ जाते हो। यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है डेडलाइन 28 टू 2021, तो मतलब 28 फरवरी का मंथ की लास्ट डेट है इसकी। इससे पहले पहले आप अप्लाई करोगे तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो पाते हो दोस्तों। अब यहाँ पे आपको स्टार्ट एप्लीकेशन का फॉर्म देखने मिल जाता है, आपको सिंपली स्टार्ट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। आप उस पर जैसे ही क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का वेब पेज आ जाता है दोस्तों। MI scholarship for under graduate degree courses 20 to 21 batch के लिए इसकी डेडलाइन आपको देखने मिल जाती है 28 फेब, जो मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। यहाँ आपको पर्सनल डिटेल्स ऐड करनी होंगी, जैसे हो गया first name, last name, email address, mobile number, date of birth, gender, अगर आपकी फैमिली इनकम एंड आपका आधार कार्ड नंबर, इस तरह की आपको पर्सनल डिटेल्स ऐड करनी होंगी। उसके बाद आ जाता है परमानेंट एड्रेस, तो आपका जो एड्रेस है जहां पे आप रहते हो वो सब ऐड कर देना है, जैसे स्टेट सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर देना है, सिटी सिलेक्ट कर लेना है एंड पिन कोड ऐड कर देना है। तो इस तरह से आपको एड्रेस एंड अपना डिटेल्स डालनी होंगी। फिर आ जाता है एजुकेशनल डिटेल्स, तो आप कौन से क्लास के लिए अपेयर होना चाहते हो, जैसे ये ग्रेजुएशन वाला फॉर्म है, इसके पहले वाला जो फॉर्म था वो 11th 12th का वाला फॉर्म था, तो आप वो भर रहे हो तो अब आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैं ग्रेजुएशन सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा आप कौन सा कंप्लीट कर सकते हो। अगर आप पॉलिटेक्निक या डिप्लोमा सिलेक्ट करते हो तो अगर आपने पॉलिटेक्निक या डिप्लोमा किया है तो आपको वो सिलेक्ट करना है, अगर आपने क्लास 12th किया है तो वो सिलेक्ट करना है। फिर जैसे कि मैं क्लास 12th complete कर चुका हूँ तो मुझे क्लास 12th की डिटेल्स डालनी होंगी। यहाँ पे मैं कहाँ कौन से बोर्ड से पढ़ा, कौन से स्ट्रीम से पढ़ा, अगर मैं जनरल साइंस से पढ़ा हूँ या कंप्यूटर साइंस से पढ़ा हूँ, आपको ईयर ऑफ पासिंग ऐड कर देना है। साथ ही साथ आपको मार्क्स की डिटेल्स ऐड कर देना है कि आपको कितने मार्क्स मिले थे, टोटल कितने मार्क्स में से। फिर यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन की डिटेल्स ऐड करनी है कि आप कौन सा डिग्री कोर्स करने वाले हो, कौन सा डिग्री कोर्स कर रहे हो। जैसे मैं इंजीनियरिंग कर रहा हूँ तो मैं इंजीनियरिंग का फील्ड कर देता हूँ। साथ ही साथ आप कौन से इंस्टीट्यूट से पढ़ रहे हो, आपकी फीस कितनी होती है टोटल, आप कौन से सिटी से बिलोंग करते हो, कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो, कहाँ पे आप पढ़ रहे हो, वो आपको डिटेल्स ऐड कर देनी है। फिर यहाँ पे आपको सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है। फिर आपको फैमिली मेंबर्स की डिटेल्स देना है कि आपकी फैमिली की अर्निंग कितनी है दोस्तों, आपको फैमिली की अर्निंग ऐड कर देना है। फिर यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स फिलअप करने होंगे, जो कि मैं आपको ऑलरेडी डॉक्यूमेंट्स बता चुका हूँ। अगर आप पहले ये सभी डिटेल्स भर देते हो तभी आपको डॉक्यूमेंट्स का फाइल देखने मिल जाता है। फिर यहाँ पे आपको डिटेल्स डालनी होंगी बैंक की, तो आपका जो पासबुक है, पासबुक की जो अकाउंट नंबर है जहाँ पे आपको स्कॉलरशिप मिलने वाली है, आपको सिंपली उसकी डिटेल्स ऐड कर देना है। फिर आपकी खुद की डिटेल्स ऐड करना है कि आप मोर अबाउट योरसेल्फ, जैसे आपका फेसबुक प्रोफाइल हो गया, लिंक्डइन प्रोफाइल हो गया, इस तरह से आप अपने दोनों प्रोफाइल ऐड कर सकते हो दोस्तों। तो इस तरह से स्कॉलरशिप प्रोग्राम होने वाला है, आपको प्रीव्यू करके सबमिट कर देना है। आप जैसे ही फिलअप कर देते हो तो आप इस प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर चुके हो दोस्तों, यानी इस प्रोग्राम में रजिस्टर हो चुके हो। FAQ section में आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने मिल जाता है कि सिलेक्शन प्रोसेस स्कॉलरशिप प्रोग्राम की क्या होने वाली है। ये जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम होने वाला है वो एकेडमिक मेरिट पे होना चाहिए, मतलब आप गुड स्टूडेंट होने चाहिए, आपका स्कोर 70% से ज्यादा होना चाहिए एंड आप फाइनेंशियल बैकग्राउंड भी आपका चेक किया जाएगा। अगर आपकी इनकम ज्यादा होंगी अपने पेरेंट्स की तो आप इस प्रोग्राम में अप्लाई नहीं कर सकते हो, आप इस प्रोग्राम के लिए एलिजिबल नहीं होते हो। यहाँ पे आपको शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा merit basis and financial background के ऊपर दोस्तों। साथ ही साथ टेलीफोनिक इंटरव्यू होगा, आपको कॉल किया जाएगा MI की तरफ से दोस्तों, उसके हिसाब से आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा दोस्तों। तो इस तरह से आपका प्रोग्राम होने वाला है। यहाँ पे आपको 11th 12th student हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, जिसका बेनिफिट 3800 रुपीज है। एंड अगर आप ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई करते हो तो उसका बेनिफिट होने वाला है 5800। तो इस तरह से MI scholarship programme का वेरिफिकेशन होने वाला है दोस्तों, रजिस्ट्रेशन होने वाला है। इसकी सभी डिटेल्स आपको मैं दे चुका हूँ, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, आप उस पर क्लिक कर सकते हो, इस वेब पेज पे आ सकते हो दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड अगर आप मेरे चैनल पे न्यू होंगे तो SUBSCRIBE कर दीजिए। साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस प्रोग्राम को शेयर कीजिए, इस MI scholarship के बारे में बताइए, उनको भी स्कॉलरशिप लेने में हेल्प कीजिए दोस्तों। Thank you.